Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे our solar system. हम अपने solar system के बारे में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। हमारा जो सौरमंडल है, कहानी कहां तक पहुंच चुकी थी उसे जानते हैं, समझते हैं थोड़ा। तो देखो, हमने चैप्टर स्टार्ट किया, हमने क्या देखा कि अर्ली थ्योरीज मॉडर्न थ्योरीज में लड़ रहे थे लोग, ठीक, लेकिन एक्सेप्टेबल क्या रही? मॉडर्न थ्योरीज। मॉडर्न थ्योरीज को माना गया कि हाँ ये सही है, ये अप्रोप्रिएट है। अब मॉडर्न थ्योरीज को मान लिया, उसके बाद क्या होता है, आपने मॉडर्न थ्योरीज के अकॉर्डिंग आपने क्या देखा कि बिग बैंग एक्सप्लोजन हुआ। एक्सप्लोजन होने के बाद में क्या होता है, यूनिवर्स बना पूरा का पूरा। अब यूनिवर्स किन चीजों से मिलकर बना है? गैलेक्सीज से। गैलेक्सीज किससे मिलकर बनी? स्टार से। स्टार कैसे बने ये मैंने आपको बता दिया। स्टार कैसे बन गए उसके बाद में हम देखेंगे कि स्टार के ही ग्रेविटेशनल पुल से प्लैनेट्स बने कहीं ना कहीं, ठीक है। जैसे हमारे सन ने हमारे प्लैनेट को बनाया, तो हमारा सन हमारे प्लैनेट मतलब हमारा solar system, ठीक। तो हमारे solar system में कौन कौन से प्लैनेट्स हैं, कैसे बने, कैसे बने में मतलब प्लैनेट का फॉर्मेशन जो आप पिछले वीडियो में पढ़ के आए वही रहने वाला है, लेकिन उनकी कुछ विशेषताएं जो है, ठीक है, कुछ कंसेप्ट्स हैं, कुछ फैक्ट्स हैं, कुछ डिटेल्स हैं, वो सारा सब कुछ आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा हमारे अपने solar system के बारे में। क्लियर हो गया? So this is the motive of this video. मजेदार चीजें जानने को मिलेगी, you will feel good. Clear? Start करते देखो। तो the nebula, the nebula from which our solar system is supposed to have been formed started its collapse and core formation sometime 5 to 5.6 billion years ago. ठीक है, तो ये टाइम को समझो जरा और प्रोसेस को समझो, थोड़ा सा पिछले वीडियो से रिलेट करो। पिछले वीडियो में आपने क्या देखा था कि एक नेबुला था, ठीक है, तो अब ये बताया गया कि हमारा भी ऐसे ही एक नेबुला था, उस नेबुला के अंदर स्टार था, तो हमारा स्टार कौन सा है? सन। सन की कोर बनी, सन की कोर बनी होगी तो कोर के ग्रेविटेशनल पुल ने क्या है, रोटेटिंग डिस्क में गैस और डस्ट पार्टिकल को होल्ड करके रखा होगा, वहां पे प्लेनेटिज्मल, प्लेनेटिज्मल पे और एक्रीशन हुआ, उसके बाद में वो प्लेनेटिज्मल प्रोटो प्लेनेट से प्लेनेट बन गए, ठीक है। तो ये जो प्रोसेस है, तो ये हमारा नेबुला जो इस प्रोसेस में जब घुसा है ना, तो वो टाइम बताया गया होगा क्या कि it started its collapse and core formation sometime 5 to 5.6 billion years ago. इस समय के आसपास इस तरह से प्लैनेट फॉर्मेशन जो है हमारे solar system के वो स्टार्ट होते हैं। And the planets were formed about 4.6 billion billion years ago, ठीक है। तो और जो प्लैनेट बने हैं वो प्लैनेट 4.6 बिलियन ईयर अगो बने हैं। तो अगर आप यहाँ पे एक चीज को गौर करोगे ना कि जो चीजें होती हैं, ठीक, रातों रात नहीं होती, एक साल में दो साल में नहीं होती, लाखों साल करोड़ों साल लग जाते हैं, करोड़ों साल में चीजें बनी हैं, ठीक, स्टार्स बने हैं, प्लैनेट्स बने हैं, स्टार प्लैनेट बन गए सब कुछ। अब स्टार और प्लैनेट जो बने तो हमारे solar system में क्या क्या आया सर, क्या क्या बना, क्या क्या नहीं बना। हमारे अगर solar system की बात करते हैं तो it consist of the sun, the star, ठीक है, हमारा अपना तारा हमारी आंखों का तारा कौन है? हमारे solar system का सन, सूर्य जो है। तो हमारा solar system में जो स्टार है वो हमारा स्टार कौन सा है? सन है। ध्यान रखना, ये सन हमारा स्टार हो गया। फिर क्या है आगे? तो जैसे अगर आप देखोगे सन के बाद में एट प्लैनेट्स, 63 मून्स। अब एट प्लैनेट, नाइन नहीं है, नौ पहले कभी हुआ करते थे, अब कितने बचे? आठ बचे। एक कहां गया, कैसे गया, बताऊंगा अभी आगे, ठीक है। तो एट प्लैनेट्स, 63 मून्स। अभी मुझे पता है कि आप लोग एकदम चौकन्ना होकर देख रहे होंगे कि 63 मून्स कहां है सर, एक ही दिखता है, वो एक भी कभी कभी करवा चौथ पे लेट हो जाता, दिखता ही नहीं है, ठीक है। तो उस तरह से 63 मून कहां है, ठीक है। तो देखो, हम हमारे solar system की बात करें, हमारे solar system की बात कर रहे हैं, तो अगर आप जैसे देखोगे कि अर्थ का तो एक ही मून है, लेकिन मार्स के दो है, मतलब मार्स में, मार्स पे जाओगे कभी जाओगे ना तो बताना फिर मुझे, वहां आपको दो मून दिखेंगे, ठीक है। उसी तरह से जैसे जुपिटर है तो 53 मून है, सैटर्न के नियर अबाउट अप्रॉक्स 53 मून है। फिर उसके बाद अगर आप देखो, देखो, देखोगे तो यूरेनस के 27 है, नेपट्यून के 13 है। तो इस तरह से कुछ कुछ प्लैनेट के बहुत सारे मून्स हैं, और अर्थ का एक, इसका मतलब नहीं सबका एक ही होगा, ठीक है। तो इस तरह से हमारे, हमारे solar system में कितने मून्स हैं? 63 moons and millions of smaller bodies like asteroids and comets and huge quantity of dust grains and gases. उसी के साथ साथ solar system में आपको क्या देखने को मिलेगा, और भी बहुत सारे करोड़ों दूसरे कण जो म-, मतलब मान लो जो प्लेनेट नहीं बन पाए, दूसरी जो बॉडीज है वो घूम रही है, चक्कर लगा रही है गोल गोल रानी, कितना कितना पानी। तो उस सेंस में क्या है, millions of smaller bodies like asteroids and comets and huge quantity of dust grains and gases are found in our solar system. तो जैसे अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे आपको एस्ट्रॉइड बेल्ट देखने को मिल जाएगा मार्स और जुपिटर के बीच में। फिर उसके बाद में अगर आप देखोगे तो बाहर नेपट्यून के बाहर भी आपको एक पूरा एस्ट्रॉइड सिस्टम, मीट्रॉइड्स आ रहे हैं, ठीक है, दूर दूर कहीं कहीं दूसरी गैलेक्सी के आपको स्टार्स टिमटिमाते हुए दिखेंगे। तो ये हमारे solar system का जो क्लोज विसिनिटी में जो है तो ये पूरा का पूरा बताया गया है। अब जैसे अगर आप प्लैनेट्स को देखोगे, आठ प्लैनेट है मेन, ठीक है, आठ प्लैनेट में चार छोटू है और, अ, ये जो चार हैं तो ये क्या है, ये बड़े मियाँ हैं, ठीक। अब इसमें अगर आप जैसे देखेंगे तो क्या है, अ, आप यहाँ पे जैसे देखोगे तो यहाँ पे मर्क्यूरी आ गया, वीनस आ गया, अर्थ आ गया, मार्स आ गया। फिर उसके बाद में my very efficient mother just Jupiter हो गया, जस्ट सर्व्ड अस नट्स, ये क्या है अभी बताता हूँ, दो मिनट रुको, ठीक है। तो ये सैटर्न हो गया, ये यूरेनस हो गया और नेपट्यून हो गया। अब थोड़ा सा आपको पीछे ले जाते हैं, थोड़ा मतलब सिक्स क्लास में ले जाते हैं। सिक्स क्लास में आपने पढ़ा भी होगा, पता नहीं कितने लोगों को ध्यान है। ये प्लैनेट्स की जो सीक्वेंस है ना, इसको ध्यान रखने की एक ट्रिक बताता हूं मैं आपको। क्या, my very efficient mother just served us nuts, ये स्टेटमेंट याद रख लो बस कि बहुत अच्छी मेरी जो अच्छी सी मम्मी होती है सभी की, ठीक है, एफिशिएंट मदर जो होती है, वो उन्होंने क्या किया, she just served us nuts, जिसे नूडल्स पसंद है तो नट्स की जगह नूडल्स भी याद रख सकता है, N for nuts, N for noodles, ठीक है। तो ये जो ट्रिक है इससे आपको सीक्वेंस ध्यान रहेगी। जैसे एम से क्या हो जाएगा आपका, मर्क्यूरी हो गया, वीनस हो गया, वी से ई से अर्थ हो गया, एम से मार्स हो गया। जैसे, अ, जैसे क्या हो जाएगा, जुपिटर, एस से सैटर्न, you से यूरेनस और एन से नेपट्यून हो जाता है। तो ये, अ, सीक्वेंस आप ध्यान रख सकते हैं इस तरह से। क्लियर हुआ ये?
अब अगर आगे देखते हैं हम इसमें तो हाँ, अब आप इसमें जैसे मैंने आपको बताया क्या है कि हम आठ प्लेनेट है मून से, मून छोटे-छोटे दिखते नहीं है, मून इसमें नहीं दिखाए गए हैं, ठीक है। आपको एक बड़ा सा सन, एक स्टार देखने को मिल रहा है, और मिलियंस ऑफ अदर बॉडी जिसमें जैसे एस्ट्रॉइड्स आ गया, तो ये एस्ट्रॉइड्स जो बेल्ट्स है, ठीक है, एस्ट्रॉइड बेल्ट है मार्स और, अ, जुपिटर के बीच में, ठीक है। ये कबड्डी की पाली की तरह हो गई कि इधर छोटे-छोटे प्लेनेट और इधर बड़े-बड़े प्लेनेट, क्लियर, ये ध्यान रखना है। अब ये बड़े क्यों, ये छोटे क्यों, ये सारी चीजें मैं आपको और आगे, अ, क्लैरिफिकेशन देते जाऊंगा। ये यहां तक ध्यान रहेगी चीजें, ट्रिक ध्यान रखना, ठीक है। अब देखते हैं तो प्लेनेट जो है ना, तो चार प्लैनेट्स को इनर प्लैनेट कहा जाता है और चार प्लैनेट को आउटर प्लैनेट कहा जाता है। अब चार प्लैनेट इनर अ, इनर प्लैनेट कौन कौन से हो गए? मर्क्यूरी, वीनस, अर्थ, मार्स, ये इनर प्लैनेट है। और आउटर प्लैनेट में क्या जाएगा? Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, ठीक है। तो ये क्या हो जाएंगे? ये आउटर प्लैनेट्स हो जाएंगे, क्लियर है। अब इनर प्लैनेट, आउटर प्लैनेट, अब इनर प्लैनेट और आउटर प्लैनेट क्यों कहा यार? तो आप रिंग से ब-, बोल सकते हो कि वो एस्ट्रॉइड बेल्ट के अंदर है इस कारण इनर, वो एस्ट्रॉइड बेल्ट के बाहर है इस कारण वो आउटर प्लैनेट। एक, एक एक्सप्लेनेशन ये दे सकते हो, लेकिन और भी उसमें क्या है, अ, डिफरेंस है और भी डिफरेंशिएटिंग पॉइंट्स हैं। वो क्या है कि alternatively they are also known as terrestrial planet. ये जो चार प्लैनेट है ना, ये टेरेस्ट्रियल प्लैनेट है, ठीक है। टेरेस्ट्रियल प्लैनेट मतलब इस पे जमीन है। मार्स पे भी हम क्या कर देते हैं, जैसे मॉम मिशन गया हमारा, ठीक है, मार्स ऑर्बिटर मिशन गया है, तो उसने कुछ रोवर वगैरह वहां पे छोड़ दिया है, क्लियर। तो उस तरह से क्या है कि ये सारे जो प्लैनेट्स हैं इनर प्लैनेट्स, वो टेरेस्ट्रियल प्लैनेट है, उनकी जमीन है, उस जमीन पे पैर रख सकते हो आप। तो alternatively known as terrestrial planet, they are relatively smaller in size, ठीक है। और ये ध्यान रखना कि इनर प्लैनेट जो है वो छोटे हैं, इस इमेज से भी आपको समझ में जाएंगे, ठीक है। ये सारे छोटू प्लैनेट है बेचारे, ठीक। और ये जो आउटर प्लैनेट है ये बड़े हैं, ये बहुत सारे ऐसे प्लैनेट को अपनी गोदी में बैठा लेंगे। तो उस तरह से क्या है कि ये आउटर प्लैनेट जो है तो ये बड़े भी हैं साइज में। एक, अ, मतलब पॉइंट ऑफ अगर आपको डिफरेंशिएट करने को आ जाए तो आप लिख सकते हो सारे पॉइंट्स की इन्हें इनर प्लैनेट कहा जाता है, ये, ये, ये प्लैनेट इसकी कैटेगरी में आते हैं, टेरेस्ट्रियल होते हैं, ये रिलेटिवली साइज में क्या होते हैं, छोटे होते हैं, ठीक है। अब आउटर प्लैनेट की अगर बात करें तो आउटर प्लैनेट की क्या है, outer planet Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, ये चार प्लैनेट जो है बाहरी प्लैनेट जो है इन्हें आउटर प्लैनेट कहा जाता है। बाहरी भी है और बाहरी भी है, मतलब बड़े भी हैं ये, ठीक है। तो they are known as Jovian और गैस जाइंट प्लैनेट, ठीक है। जोवियन और गैस जाइंट भी कहा जाता है। जोवियन मतलब क्या है, Jupiter like, Jupiter like, Jupiter मतलब क्या, तो जुपिटर वो प्लैनेट जहां से साबू आया था चाचा चौधरी में, ठीक है। तो वो जो प्लैनेट है वो जोवियन और गैस जाइंट प्लैनेट से बड़े-बड़े प्लैनेट है। साबू भी तो बड़ा था ना बहुत, तो उसी तरह से ये सारे प्लैनेट्स भी क्या होते हैं, बड़े होते हैं। आउटर प्लैनेट को अगर आप देखोगे, चारों को ऑब्जर्व करो तो बड़े हैं, ठीक है। इन चारों प्लैनेट के आजू बाजू फिर क्या है, अ, अ, मतलब कह सकते हैं ring of asteroids and meteoroids हैं, क्लियर, ये ध्यान रहेगा आपको। अब आगे बढ़ते हैं तो और क्या है, they are much larger than the terrestrial planets and have thick atmosphere. अब देखो इन्हें गैशियस प्लैनेट भी कहा जाता है, क्यों? क्योंकि ये प्लैनेट जो है ये टेरेस्ट्रियल नहीं है, उन पे जमीन नहीं है, वो गैस के गुब्बारे हैं एक तरह से देखा जाए, इस कारण उनका साइज बड़ा भी है, बहुत थिक एटमॉस्फेयर है वहां पे, ठीक है। एटमॉस्फेयर जो बहुत आर पार देख नहीं पाओगे, पूरा क्या है, गैस ही गैस है, तो एक तरह से गैशियस गैस जायंट प्लैनेट है, उनका एटमॉस्फेयर बहुत थिक है। और वहीं पे अगर आप एटमॉस्फेयर की बात करते हो किसके, वहीं पे अगर आप एटमॉस्फेयर की बात करते हो इनर प्लैनेट के, तो इनर प्लैनेट का एटमॉस्फेयर, अ, उतना वो नहीं है, डेंस नहीं है। मतलब आप जैसे देखते हो ना कि आप रात में तो सितारे देख लेते हो दूसरे, अब वो सितारे किस गैलेक्सी के कहाँ हैं आपको नहीं पता, लेकिन आप देख पा रहे हो उन्हें। क्यों? क्योंकि आपका एटमॉस्फेयर उतना थिक नहीं है, वो ट्रांसपेरेंट है आपका एटमॉस्फेयर। ऐसा नहीं है कि एटमॉस्फेयर में गैसेज नहीं है, है गैसेज, ठीक है, लेयर्स भी है, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, अलग-अलग स्फे-, स्फ-, वो भी है, मतलब कह सकते हो कि एटमॉस्फेयर के अलग-अलग लेयर्स भी हैं, लेकिन वो उतने डेंस नहीं है। ध्यान रहेगा ना, ये क्लियर हुआ ये। अब आगे अगर जैसे देखते हैं तो ये आठ प्लेनेट है, इनकी फैमिली में, अ, solar system की फैमिली में कभी एक प्लूटो भी छोटा सा प्लैनेट हुआ करता था, लेकिन उस छोटे प्लैनेट को ड्वार्फ प्लैनेट का, अ, दर्जा दे दिया गया, उसको बोना प्लैनेट बना दिया। किसने बनाया सर? तो इंटरनेशनल, अ, एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन जो है, ठीक है, इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन क्या है, मतलब जितना भी ये पूरा, अ, एस्ट्रोनॉट्स वगैरह का सब कामकाज संभालना होता है ना, वो ये यूनियन देखती है, सब कुछ करती है। तो इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने, अ, 2006 में, टू बी मोर प्रिसाइज शायद अगस्त 2006 में क्या कर दिया था, प्लूटो को एक ड्वार्फ प्लैनेट की तरह डिक्लेयर कर दिया था। सवाल आपके मन में जोर से उमड़ा होगा अभी कि क्यों ड्वार्फ प्लैनेट बनाया प्लूटो को, ठीक है, प्लूटो ने ऐसी क्या गलती कर दी थी बेचारे ने, चलो समझते हैं। देखो तो इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन जो है, इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने कुछ क्राइटेरियाज रखे हैं, कुछ तीन क्राइटेरियाज रखे हैं। किसी भी बॉडी को प्लैनेट का दर्जा अगर पाना है तो उसे उन तीन क्राइटेरिया को फुलफिल करना होगा, ठीक है। तो टेस्ट होता है मतलब एक तरह से कि सारे ये जो आठ प्लेनेट आप देख रहे हैं, ये आठ प्लेनेट उन तीन क्राइटेरियाज को सेटिस्फाई करते हैं। अभी आपके लिए वो क्राइटेरिया जानना जरूरी नहीं है, ठीक है, लेकिन प्लूटो एक क्राइटेरिया फुलफिल नहीं कर पाया। वो क्राइटेरिया कौन सा था? तो इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन के हिसाब से कोई भी बॉडी को अगर प्लैनेट बोलना है, ऐसे तो आप किसी भी एस्टेरॉइड को प्लैनेट बना दोगे, बोल दोगे ये भी एक मिट्टी का ढेला है, इसको बोल देते हैं प्लैनेट है। नहीं, कोई भी, अ, बॉडी अगर प्लैनेट कहलाएगी तो उसे क्या करना होगा, अपने, मतलब एक क्राइटेरिया ये है कि जैसे एक प्लैनेट है तो प्लैनेट को क्या करना होगा, अपने आजू-बाजू का एरिया क्लियर करना होगा, ठीक है। स्व-, अ, स्वच्छ भारत अभियान, तो यहाँ पे अपने आजू-बाजू का एरिया कैसे क्लियर करेगा वो प्लैनेट, मतलब उस प्लैनेट का ग्रेविटेशनल पुल इतना रहना चाहिए कि वो अपने आजू-बाजू के एरिया को क्लियर रखे, ठीक है। ये चीज, अ, उन तीन क्राइटेरिया में से एक होती है और प्लूटो इस क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं कर पाया था। इस कारण से 2006 में इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने प्लूटो को क्या कर दिया, देश निकाला दे दिया, बोल दिया कि तुम आज से प्लेनेट नहीं हो, तुम क्या हो, ड्वार्फ प्लेनेट की कैटेगरी में आते हो, तुम बोने प्लेनेट हो, ठीक है। तो इस कारण से बेचारा प्लूटो जो है वो, अ, ड्वार्फ प्लेनेट कहलाता है। ध्यान रहेगा ये। चलो अब सवाल ये आता है, देखो एक सवाल जेन्युइन सवाल बनता है, why are the inner planets rocky while other are mostly gaseous in form, ठीक है। तो अगर आप इस डायग्राम को फिर से देखते हैं तो आपको समझ में आएगा, मैंने आपको पहले भी बता दिया कि इनका जो आकार, इनका साइज जो ये सुबह क्या कह सकते हैं कि इतना बड़ा दिख रहा है ना, तो इतना बड़ा साइज दिखने के पीछे कारण क्या है कि ये गैशियस प्लैनेट एक गैस से बने हुए हैं और यही ये छोटे-छोटे इसलिए दिख रहे हैं क्योंकि टेरेस्ट्रियल प्लैनेट है, मतलब इस पे क्या है, जमीन बनी है, सॉलिड है और ये गैशियस है। तो ये डिफरेंस क्यों आ जाता है, सोचो जरा दो मिनट के लिए, खुद भी सोचो, मैं भी सोचता हूं, चलो ठीक है, कि ये डिफरेंस क्यों आ जाता है। अब अगर यही क्वेश्चन आ गया आपका सिंपल सा एग्जाम में, क्या कि क्वेश्चन इसी तरह से घुमा के दे दिया कि why are the inner planets rocky while other are mostly in gaseous form, explain, ठीक है, तो आप आंसर क्या लिखोगे, क्वेश्चन तो आ गया। चलो तो कारण समझते हैं कि डिफरेंसेस इनर प्लैनेट और आउटर प्लैनेट में डिफरेंसेस साइज का, मैटर का, ये सारा डिफरेंस कहां से आ जाता है, ठीक है। तो the difference, the difference between terrestrial and Jovian या फिर कह सकते हैं गैस जायंट प्लैनेट्स, ठीक है, the difference between terrestrial and Jovian planets can be attributed to the following conditions, ठीक है। इन कारणों से डिफरेंस आता है या फिर इन कारणों से इनर प्लैनेट जो है तो वो टेरेस्ट्रियल है और आउटर प्लैनेट जो है वो गैसियस है। क्या कारण है ये? एक दो तीन, ठीक है, इन तीन कारणों को ध्यान रखना है आपको। आपको जब क्वेश्चन आएगा तो इन तीन कारणों को ही आपको आंसर में लिख के आना है। पहला कारण देखो, प्रैक्टिकली समझते जाना चीजों को। पहला कारण, the terrestrial planets were formed in close vicinity of parent star where it was too warm for gases to condense to solid particles, ठीक है। Jovian planets were formed at quite a distant location, ठीक है। अब समझ लो ये क्या है, ये एक तरह से आग का गोला है, ये आपका स्टार है, ठीक है। डायग्राम पे ही समझे क्या, चलो इस पॉइंट को डायग्राम पे समझते हैं। डायग्राम पे समझते हैं कि आप अगर देखोगे तो ये है स्टार, पेरेंट स्टार, मतलब हमारा सन, ठीक है। अब क्या है, सन और ये सन के सब बच्चे हैं, छोटे छोटे प्लेनेट, बड़े बड़े प्लेनेट। अब टेरेस्ट्रियल प्लेनेट क्या है, सन के पास में है। अब टेरेस्ट्रियल प्लेनेट जब सन के पास में है ना, तो ये चार प्लेनेट क्या है, ये कंटिन्यूअसली गर्मी सन की सहते रहते थे, ठीक है। यहां पे इन्हें गर्मी लग रही है, तो यहां की जो गैस थी ना, वो गैस कंडेंस होके सॉलिड बनी नहीं पाई कभी, लेकिन ये दूर है, ठीक है, ये दूर है, तो यहां तक सोलर इंसुलेशन उतनी स्ट्रांग नहीं रहेगी जितनी अर्थ पे, मार्स पे, वीनस पे, मर्क्यूरी पे रहेगी, समझ पा रहे हो ना। तो यहां पे उतनी स्ट्रांग सोलर इंसुलेशन है और यहां पे उतनी स्ट्रांग सोलर इंसुलेशन नहीं है। तो in the absence of strong solar insulation, gases, uh, gases in outer planet condensed into solid, ठीक है। तो इस कारण से ये गैसियस प्लैनेट जो है बड़े-बड़े दिख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे गैस थम गई है, रुक गई है, कंडेंस हो गई है, और यहाँ पे गैस जो है मतलब आइस में कन्वर्ट हो गई है, यहाँ पे गैस टिकी नहीं पाई है। क्यों? क्योंकि गैस सारी उड़ा दी किसने, सोलर इंसुलेशन ने, गर्मी ने उस गैस को जमने नहीं दिया और यहाँ गैस जम गई। आया ना समझ में? तो आकार जो दिख रहा है ना, ये आकार किस कारण से दिख रहा है, ये यहाँ पे इन्होंने हवा भर ली अपने अंदर, ठीक है, इस कारण से बड़े दिख रहे हैं ये। तो एक पॉइंट ध्यान रहेगा ये। चलो दूसरा पॉइंट और मजेदार क्या है दूसरा point, the solar winds are was most intense near the sun, so it blew off lots of gas and dust from the terrestrial planet, ठीक है। अब देखो मैंने आपको क्या बताया यहाँ पे कंडेंसेशन वाली बात आ गई कि यहाँ पे गैस कंडेंस नहीं हो पाई, क्यों? क्योंकि देवर, अ, मतलब जो इनर प्लेनेट थे they were in the close vicinity of parent star where it was too warm for gases to condense, ठीक है। और वही अब जो वार्म नेचर है ना, तो वो वार्म नेचर के चलते क्या होता है कि जब सोलर विंड्स बहुत स्ट्रांग रही ना, तो सोलर विंड्स ने क्या कर दिया, टेरेस्ट्रियल प्लेनेट के ऊपर की जितनी भी गैस थी कंडेंस होना तो दूर, वो गैस को ही उड़ा दिया उसने, ठीक। समझना इस चीज को कैसे कि ये मान लो कि ये एक पूरा गैस का गुब्बारा बना होगा इनिशियल लेवल पे, ठीक है, इनिशियल लेवल पे बना होगा, और कोर फॉर्मेशन जो था, कोर में गैस कंडेंस होकर क्या हो गई होगी, यहाँ पे सॉलिड बन गया, ये, ये टेरेस्ट्रियल प्लेनेट का ये सॉलिड पार्ट बन गया। लेकिन जो ऊपर गैस थी ना, तो सोलर विंड्स जो थी, तो सोलर विंड्स ने क्या कर दिया, वो ऊपर जो गैस थी तो गैस को उड़ा दिया, ठीक है। तो जो कोर कोर थी, जो सॉलिड सॉलिड था, सॉलिड सॉलिड रह गया, गैस गैस उड़ गई। तो यहाँ पे इस कारण से सिर्फ टेरेस्ट्रियल रहेंगे। और इनकी जो गैस थी ना, तो इनकी गैस खड़ी खड़ी देख रही थी, आने दो सोलर इंसुलेशन, सोलर इंसुलेशन उतनी स्ट्रांग थी नहीं, ठीक है। तो इस कारण से वो गैस यहाँ पे रुकी रह गई, कंडेंस भी हुई और यहीं पे रुकी रह गई, वो उड़ के नहीं गई है, ठीक। अब तीसरा पॉइंट देखो, तीसरा पॉइंट क्या है, ठीक है, the solar, the solar winds were not at all intense to cause similar removal of gases, ठीक है, वो similar, similar removal of gases didn't happen at Jovian planets, ठीक है, जोवियन प्लैनेट्स पे वो नहीं हो पाया। तीसरा पॉइंट क्या है, the terrestrial planets are small and their lower gravity could not hold the escaping gases. हाँ, एक पॉइंट और ये इंपॉर्टेंट हो गया कि पूरा खेल गैस का ही तो है। सवाल यही पूछा है ना कि इनर प्लैनेट जो है रॉकी है और जो आउटर प्लैनेट्स हैं वो गैसियस फॉर्म में क्यों है, ठीक है। तो क्योंकि यहाँ पे गैस एक तो क्या है कंडेंस हो गई, दूसरा यहाँ पे गैस को उड़ा के ले जाने वाला सोलर विंड्स पहुँच ही नहीं पाया, ठीक है, आउटर प्लैनेट्स पे। और तीसरा पॉइंट भी ये देख लो, तीसरा पॉइंट क्या है कि जो इनर प्लैनेट्स हैं वो छोटे हैं, ठीक है, छुटकू है ना वो, तो क्या है उनके पास उतनी ताकत नहीं है, ताकत मतलब उनके पास उतनी ग्रेविटी नहीं है कि वो अपनी गैस को होल्ड कर पाए, उनके पास उतनी ताकत भी नहीं थी और उल्टा सूरज जो है तो उनकी गैस को उड़ा दे रहा था, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अगर आउटर प्लेनेट को समझोगे, समझना, तो आउटर प्लेनेट क्या है, ये छुटकू नहीं है, ये साबू का देश है, यहाँ पे क्या है बहुत शक्ति है, तो इस कारण से इसकी ग्रेविटी ज्यादा थी। अब इसकी ग्रेविटी ज्यादा थी तो इसने अपनी गैसेस को होल्ड करके रखा, उड़ने नहीं दिया, ठीक है। तो आउटर प्लेनेट जो है कि वो क्या है, relatively, uh, they are large in size, ठीक है, और inner planets are relatively small in size, उनकी ग्रेविटी कम, इनकी ग्रेविटी ज्यादा, इनकी शक्ति ज्यादा, ठीक है, इनके दूध में क्या है, शक्ति है, तो इन्होंने क्या करके रखा है, गैसेस को होल्ड करके रखा है, और इस ग्रेविटी ने, इन छोटे प्लैनेट्स की ग्रेविटी ने गैसेस को होल्ड नहीं कर पाए, सिंपल। आ गया ना समझ में। तो ये पूरी महाभारत थी जो मैंने आपको समझाई है, इनर प्लैनेट आउटर प्लैनेट के बीच की, ठीक है। प्लूटो की भी दुख भरी कहानी सुनी हमने, जानी कि किस तरह से उसको ड्वार्फ प्लैनेट का दर्जा दे दिया, और ये कुछ डिटेल्स है आपके पास में, तो ये देख लेना, मतलब इसमें इंडेक्स दिया गया है कि डिस्टेंस जो है तो इंडिया के रेफ-, मतलब अर्थ के रेफरेंस से बताई गई है कि डिस्टेंस, तो ये वन, वन मतलब इतना होता है, तो इनका डिस्टेंस क्योंकि सन के पास में तो स्वाभाविक है कि कम रहने वाला है, और इधर बढ़ते चले जाओगे तो डिस्टेंस भी बढ़ता चले जाएगा, ठीक है, इतने दूर तक किलोमीटर पे है। अब हमारे पास में क्या मार्स है, तो हम मार्स पे ही थोड़ा सा क्या करते हैं, पहुंचने के लिए धिंग धिंग करते हैं ह्यूमन बींग्स, बाकी वीनस पे जा नहीं सकते हो, वीनस क्या है बहुत गर्म है, चटके लगेंगे, तो उस सेंस में हमारे पास में मार्स है। जुपिटर वुपिटर पे जाने की सोचना मत, बहुत दूर है, पेट्रोल खत्म हो जाएगा उतनी दूर जाते जाते रॉकेट का। क्लियर है? ये पूरी कहानी मैंने आपको बताई है, समझाई है। डेंसिटी भी दी गई है, तो डेंसिटी क्या दी गई है, ग्राम सेंटीमीटर क्यूब में दी गई है, डेंसिटी का भी यूनिट दिया गया है यहाँ पे। और रेडियस जो है तो इक्वेटोरियल रेडियस बताया गया है। इक्वेटोरियल रेडियस मतलब क्या है कि इतना हमारा जो इक्वेटर है ना, हमारा इक्वेटर पे इतना डिस्टेंस है कोर से इक्वेटर पे, तो इक्वेटोरियल रेडियस के हिसाब से सारा सबका रेडियस बताया गया है कि कौन कितना बड़ा है। मार्स हमसे छोटा है, ठीक है, और ये सारे प्लेनेट, जैसे हम इनर प्लेनेट में हम बड़े भाई हैं, बिग ब्रदर का रोल प्ले करते हैं अर्थ, फिर उसके बाद में फिर ये जो दूसरे प्लेनेट है तो ये इतने बड़े बड़े हैं कि जैसे आप जुपिटर को देख रहे हो, इलेवन टाइम्स जुपिटर इलेवन अर्थ को ले सकता है अपने अंदर, इतनी उसकी क्या है रेडियस इतना बड़ा है वो। क्लियर? तो ये पूरी कहानी जो मैंने आपको सुनानी थी सुना दी है, और इसी के साथ में हमारा Solar System वाला जो टॉपिक था वो कंप्लीट होता है। अब हमारे Solar System में आप बोलोगे कि क्या क्या पढ़ लिया, सुन के जाओ, ठीक है। हमारे Solar System में क्या क्या पढ़ लिया सर हमने, हमारे Solar System में प्लेनेट वगैरह की बात कर ली, हमने स्टार फॉर्मेशन समझ लिया, यूनिवर्स कैसे बना वो भी देख लिया, लेकिन ये मून का तो कहीं जिक्र ही नहीं हुआ बेचारे का। बस ये बता दिया कि हमारा एक मून है, जुपिटर के पास ज्यादा मून है, ठीक है, और जुपिटर हमसे बड़ा भी है तो डर के रहना होगा, ठीक है। तो मून वगैरह कैसे बना होगा सर, क्या थ्योरीज रही होगी, इंटरेस्टिंग है वो भी जानना है, क्यूरियोसिटी जगी, तो अब नेक्स्ट वीडियो में हम वही पढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम मून के बारे में जानने वाले हैं। आशा करता हूं यहां तक चीजें समझ में आई हैं। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet Brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.